हेलो स्टूडेंट, आज हम chapter eight trigonometry exercise 8.4 solve करेंगे। तो Exercise 8.4 का हम क्वेश्चन फाइव सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन फाइव का हमारा सेवन पार्ट है। दिया गया sine theta minus two sine cube theta upon two cos cube theta minus cos theta equal to tan theta. हमें क्या कहते हैं, इसको प्रूफ करना है। तो यहाँ पे देखो हमारा टेन थीटा जो है ये आर एच एस है। आर एच एस को हम एल एच एस के इक्वल तो प्रूफ नहीं कर सकते, तो हम एल एच एस को आर एच एस के इक्वल प्रूफ करेंगे। तो हमारा एल एच एस क्या है, एल एच एस हमारा दिया गया है कि sine sine theta minus two sine cube theta upon two cos cube theta minus cos theta, cos theta हो गया। तो हम इसे क्या कहते हैं, टेन थीटा में लाना है। तो हम क्या करेंगे बेटा, ऊपर क्या कहते हैं, साइन हमारा देखो दोनों साइड में है, sine theta minus two sine cube theta है। तो हम यहाँ पे साइन कॉमन ले लेंगे। जब हम साइन कॉमन ले लेंगे साइन थीटा, तो हमारा यहाँ बचेगा वन माइनस टू, यहाँ साइन क्यूब है तो हमारे यहाँ साइन स्क्वायर बच जाएगा, साइन स्क्वायर थीटा अपान, अब नीचे हमारा दोनों साइड में कॉस है तो हम यहाँ पे कॉस कॉमन ले लेंगे, तो कॉस थीटा हम नीचे कॉमन ले लेंगे। तो यहाँ हमारा क्या कहते हैं कॉस क्यूब है, तो यहाँ हमारा बचेगा cos square two cos square theta minus यहाँ हमारा वन बच जाएगा। तो हमारा वन आ गया। तो हम साइन थीटा और क्या कहते हैं one minus two sine theta को क्या लिख सकते हैं, minus two sine square theta को हम क्या लिख सकते हैं, लिख सकते हैं minus sine square theta minus sine square theta. तो जब हमारा minus sine square theta minus sine square theta होता है तो हमारा क्या आ जाता है, minus two sine square theta. तो हम इसको बेटा इस तरह लिख देंगे, तो हमारा हो जाएगा one minus sine square theta minus sine square theta upon, अब हमारा नीचे क्या है, कॉस थीटा है। तो अब हम क्या कहते हैं बेटा, टू कॉस थीटा को क्या लिख सकते हैं, टू कॉस स्क्वायर थीटा को हम क्या लिख सकते हैं, इसको हम लिख सकते हैं cos square theta plus cos square theta, क्योंकि जब हम इसको ऐड करेंगे तो हमारा क्या आ जाएगा, टू कॉस स्क्वायर थीटा आ जाएगा। तो हम इसको लिख लेंगे cos theta cos square theta plus cos square theta, फिर माइनस वन है तो माइनस वन आ गया हमारा। अब बेटा क्या कहते हैं, हम लिखेंगे साइन थीटा, साइन थीटा हो गया हमारा। फिर one one minus sine square theta की जगह हम क्या लिख सकते हैं, जब हमारा होता था कि sine square theta plus cos square theta equal to one होता था, तो हम यहाँ से अगर क्या कहते हैं one minus sine square theta लिखें तो अगर हमारा cos square theta equal to one minus sine square theta हो जाता है। तो यहाँ हमारा one minus sine square theta है, तो इसकी जगह पे हम क्या लिख सकते हैं, कॉस स्क्वायर थीटा लिख सकते हैं। तो हमारा जगह cos square theta minus sine square theta upon, फिर हमारा कॉस थीटा है तो यहाँ कॉस थीटा हो जाएगा। फिर यहाँ हम कॉस स्क्वायर थीटा है, कॉस स्क्वायर थीटा लिख लेंगे, कॉस स्क्वायर थीटा। फिर cos square theta minus one की जगह हम क्या लिख सकते हैं बेटा, अगर हमारा क्या कहते हैं इसी को हम क्या कहते हैं किस तरह कर लें, अगर हमारा हो जाए कॉस स्क्वायर थीटा और ये हमारा वन इधर प्लस है तो इधर आएगा हमारा माइनस हो जाएगा, माइनस वन इक्वल टू और एक साइन स्क्वायर थीटा इधर प्लस हमारा इधर जाएगा तो हमारा क्या जाएगा, माइनस साइन स्क्वायर थीटा आ जाएगा। तो हमें cos square theta minus one की जगह पे क्या मिल गया, minus sine square theta, sine square theta हो गया। तो ये दोनों हमारे देखो कैंसिल हो जाएंगे, सेम है। अब sine sine theta upon cos theta बचा हमारा, तो sine theta upon cos theta हमारा क्या होता है, टेन थीटा होता है। हमारा आर एच एस के इक्वल आ गया, यही हमें प्रूफ करना था। अब बेटा हमारा क्वेश्चन फाइव का क्या कहते हैं, एट पार्ट है। एट पार्ट हमें दिया गया sine A plus cosec A का square plus cos A plus sec A का whole square equal to seven plus tan square A plus cot square A हमें प्रूव करना है। तो हमें बेटा यहाँ पर भी प्रूफ करना है, चाहे हम एल एच एस को आर एच एस के इक्वल प्रूव करते हैं, चाहे आर एच एस को हम एल एच एस के इक्वल प्रूव करते हैं। तो यहाँ हम एल एच एस को आर एच एस के इक्वल प्रूव करेंगे। तो एल एच एस हमारा क्या दिया गया है, दिया गया sine theta sine A sine A plus cosec A cosec A का whole square plus cos A plus sec A sec A का होल स्क्वायर। तो यहाँ बेटा देखो ये हमारा ए प्लस बी का होल स्क्वायर, और यहाँ पर भी ए प्लस बी का होल स्क्वायर। तो हम इसको क्या कहते हैं, ए प्लस बी के फार्मूले पे तोड़ देंगे। क्या होता है हमारा ए प्लस बी का whole square equal to A square plus B square plus two A B. तो यहाँ पे हम लिखेंगे साइन का स्क्वायर, ए हमारा हो जाएगा sine square, sine square A plus B हमारा हो जाएगा cosec square A, cosec square A, फिर हमारा प्लस टू ए हमारा साइन है, two sine A into cosec A, cosec A plus अब इसी तरह हम इसको भी तोड़ेंगे तो ये हमारा क्या हो जाएगा, ये हमारा हो जाएगा cos A cos square A plus sec square A, sec square A, फिर plus two into cos A into sec A, ये हमारा हो गया सेक ए। बेटा हमारा कुछ आइडेंटिटीज होती हैं, पहले हम उसको देख लें, उसके बाद हम इसको सॉल्व करेंगे आगे। तो हमारा क्या था, क्या होता है बेटा हमारा, जैसे साइन स्क्वायर होता है, sine square A plus cos square A, तो इसकी क्या कहते हैं वैल्यू हमें क्या मिलती है, वन मिलती है। इसी तरह अगर हमारा बेटा sine A into cosec cosec A होता है तो इसकी वैल्यू भी हमें वन मिलती है। अगर cos A cos A into इसकी वैल्यू भी वन होती है, इसकी वैल्यू भी वन होती है। और क्या कहते हैं हमारा एक होता है one plus cot square A equal to क्या होता है, cosec square A, cosec square होता है। और एक और होता है हमारा क्या कहते हैं one two three four five, five हमारा क्या है, क्या कहते हैं one plus tan square A equal to sec square A. यहाँ पे हम इन सारी प्रॉपर्टीज़ को यूज़ करेंगे। तो यहाँ देखो बेटा हमारा साइन स्क्वायर ए यहाँ पे है और कॉस स्क्वायर ए यहाँ पे है। अगर इन दोनों को मिला दिया जाए तो हमारा क्या मिल जाएगा, वन मिल जाएगा।
अब इसी तरह देखो आप, और क्या है, sine A into cos A के, मतलब कि इन दोनों का, इन दोनों का ये क्या कहते हैं वन हो जाएगा, वन इसका भी वन मिल जाएगा। फिर cos A into sec A है, तो ये हमारा देखो यहाँ पे है cos A into sec A यहाँ पे है, तो मतलब इसकी वैल्यू भी हमें वन मिल जाएगी, ये भी हमारा वन हो गया। और यहाँ पे हम देखे हैं बेटा, यहाँ पे अब क्या मिल रहा है, कॉसेक मिल रहा है और सेक स्क्वायर मिल रहा है। तो यहाँ हमारा देखो क्या है, इसको हम क्या कहते हैं बेटा, ऐसे रहने देंगे, अभी नीचे इसको चेंज करेंगे तो हमारा क्या मिल गया, sine square A cos square A की वैल्यू हमें क्या मिल गई बेटा, इसको हम साथ में लिख लेते हैं पहले, तब करेंगे ज़्यादा सही रहेगा। लिख लेंगे साइन स्क्वायर ए फिर plus cos square A plus two sine A into cosec A, cosec A फिर प्लस इसको हम लिख लेते हैं two cos A into sec A, फिर हमारा क्या बचा बेटा, plus cosec square A plus यहाँ पे हमारा सेक स्क्वायर ए बचा, सेक स्क्वायर ए। तो अब क्या कहते हैं यहाँ बेटा हमारा क्या हो गया, इन दोनों का वन हो गया, तो वन प्लस इसका भी वन हो गया, यहाँ पे हमने लिखा है वन, फिर इसका भी वन हो गया प्लस वन। अब बेटा हम क्या कहते हैं कॉसेक को क्या लिख सकते हैं, कॉसेक स्क्वायर ए को हम यहाँ से देखो, यहाँ हमारा कॉसेक का क्या है वैल्यू मिला है वन प्लस कॉट स्क्वायर ए, तो इसको हम लिख लेंगे plus one plus cot square A, फिर प्लस सेक स्क्वायर की वैल्यू हमें क्या मिली है वन प्लस टेन स्क्वायर ए, तो one plus tan square A हो गया। तो अब इसको हम ऐड करेंगे one plus one plus one plus one four plus five, five हो गए, फाइव मिल गया यहाँ पे बेटा हमें फाइव मिल गया। लेकिन बेटा देखो यहाँ पे हमें क्या कहते हैं sine A into cos, cos A के, के साथ हमें टू है, तो यहाँ पे हमें क्या हो जाएगा इंटू टू से हम मल्टीप्लाई कर देंगे। फिर यहाँ पर भी बेटा हमें टू है इसके साथ, कॉस ए इंटू सेक ए के साथ टू है, तो यहाँ पर भी हम टू से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो हमारा क्या आ जाएगा one plus two plus two plus one और एक प्लस यहाँ पे वन है, तो वन फिर हमें क्या मिल गया tan square A plus cot square A. तो यहाँ पे जब हम इसको ऐड करेंगे तो one three five six seven, तो हमें मिल गया seven plus tan square A plus cot square A, हमारा आर एच एस के इक्वल आ गया। अब बेटा हमारा क्वेश्चन फाइव का नाइन पार्ट है, दिया गया कॉस ए के माइनस साइन ए, फिर दूसरे ब्रैकेट में दिया गया सेक ए माइनस कॉस ए, इसको हमें one upon tan A plus cot A के इक्वल प्रूफ करना है। तो हम यहाँ पर भी एल एच एस लेंगे, एल एच एस तो हमारा क्या दिया गया है cosec A minus sine A, साइन ए। तो हम और दूसरे ब्रैकेट में हमें क्या दिया गया sec A minus cos A. तो यहाँ पे बेटा हम कॉस ए को क्या लिख सकते हैं, वन अपान साइन ए। अब माइनस साइन ए को हम ऐसे ही रहने देंगे साइन ए। अब यहाँ पर भी हम सेक एक सेक को क्या लिख सकते हैं, वन अपान कॉस ए, और क्या कहते हैं फिर माइनस कॉस ए है हमारा, इसको भी हम ऐसे रहने देंगे। तो इसका अगर हम एलसीएम ले लेंगे तो एलसीएम हमारा क्या आ जाएगा, साइन आ जाएगा, साइन ए, और फिर यहाँ आ जाएगा one minus sine square A आ जाएगा बेटा हमारा। और दूसरे ब्रैकेट में अगर हम लेंगे तो इसका एलसीएम हमें क्या मिल जाएगा, कॉस ए। तो यहाँ हमारा हो जाएगा one minus cos square A, cos square A मिल गया। तो हम यहाँ पे one minus sine sine square A की जगह पे क्या लिख सकते हैं, इसकी जगह पे हम कॉस स्क्वायर ए लिख सकते हैं। Cos square A upon sine sine A हो जाएगा हमारा। यहाँ पे कॉस स्क्वायर ए कैसे आया बेटा हमारा, जब हमारा sine square A plus cos square A होता है तो इक्वल टू वन होता है। तो यहाँ हमें वन माइनस साइन तो cos square A equal to one और साइन आएगा तो इधर माइनस साइन स्क्वायर ए हो जाता है। तो one minus sine square A की वैल्यू कॉस स्क्वायर ए मिल गई, तो इसीलिए हमने यहाँ पे कॉस स्क्वायर ए कर दिया। फिर दूसरे ब्रैकेट में हमें क्या है, one minus cos square A है, तो इसकी जगह पे क्या आ जाएगा बेटा हमारा साइन स्क्वायर आ जाएगा। यहीं से हम यहाँ पे साइन स्क्वायर ए आ जाएगा हमारा, साइन स्क्वायर ए हो गया अपन कॉस स्क्वायर ए है, कॉस ए है। तो अब देखो यहाँ पे बेटा इसको हम मल्टीप्लाई कर लेंगे तो हमारा क्या आ जाएगा, नहीं यहाँ पे मल्टीप्लाई नहीं करेंगे, हमारा हो जाएगा cos square A upon sine A into sine square A upon cos A हो जाएगा हमारा बेटा। तो यहाँ से साइन से साइन एक कैंसिल हो जाएगा और यहाँ से एक कॉस कैंसिल हो जाएगा, तो हमारा क्या बचेगा, ऊपर हमारा बचेगा कॉस ए अपान नीचे कुछ भी नहीं बचे, cos A into sine A बच जाएगा, साइन ए बच जाएगा। तो हम बेटा क्या लिख सकते हैं इसको, यही हमें तो बेटा हमारा cos A into sine A आ गया। तो अभी तो हमारा आर एच एस आया नहीं है और अब हम कुछ कर भी नहीं सकते इसके नीचे, अगर हम कुछ करेंगे तो हमारा tan A plus cot A नहीं आएगा। तो अब बेटा हम इसको नहीं सॉल्व करेंगे, अब हम सेकेंड पार्ट को आर एच एस को क्या कहते हैं सॉल्व करेंगे। देखते हैं अगर हमारा cos A into sine A आ जाएगा तो हमारा दोनों इक्वल हो जाएंगे। तो बेटा हमारा आर एच एस लिखेंगे हम। आर एच एस क्या है हमारा, दिया गया है one upon one upon tan A plus cot A, cot A दिया गया है। तो अब बेटा हम क्या करेंगे यहाँ, तो बेटा हम क्या करेंगे, लिखेंगे वन, अब टेन ए को हम क्या लिख सकते हैं, sine A upon cos A लिख सकते हैं। तो sine A upon cos A हो गया, प्लस कॉट को हम क्या लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं हम cos A upon sine A हमारा हो जाएगा। तो इसका जब हम एलसीएम लेंगे तो हमारा क्या हो जाएगा, पहले हम बेटा वन ऊपर है वन रहने देंगे, फिर नीचे हमारा क्या है cos A into sine A है, तो जब एलसीएम लेंगे तो हमारा क्या आ जाएगा, cos A into sine A LCM आ जाएगा इसका। फिर यहाँ हमारा हो जाएगा sine square A plus cos square A आ जाएगा।
तो यहाँ बेटा हमारा ए है। तो बेटा क्या कहते हैं, अब हम यहाँ कर देंगे, हमारा वन हो जाएगा। फिर sine square plus cos square A की वैल्यू क्या होती है, वन होती है। यहाँ से देखो sine square A plus cos square A की वैल्यू वन होती है, तो यहाँ हमारा वन हो जाएगा। One upon cos A into sine A हो जाएगा, साइन ए। तो यहाँ हमारा क्या हो गया, ये हमारा हो गया A upon B upon C. तो हम क्या लिख सकते हैं, ए को हम सी के साथ लिखते हैं, तो हमारा हो जाएगा बेटा one one upon one into sine A into cos A हो जाएगा, कॉस ए हो जाएगा। तो हमारा क्या आ गया ऊपर, जब मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा sine A into cos A हो गया। तो हमारा देखो जब हम ऊपर सॉल्व किए थे बेटा, तो यहाँ भी हमारा sine A into cos A, हम इसको आगे पीछे लिख सकते हैं, चाहे हम कॉस ए इंटू साइन लिखें या sine A into cos A लिखें, हमारा प्रूफ हो गया दोनों। ये भी हमारा आर एच एस था, ये हमारा एल एच एस था, दोनों इक्वल आ गए बेटा। बेटा अब हमारा क्या कहते हैं क्वेश्चन फाइव का लास्ट है, टेन टेन पार्ट दिया गया one plus tan square upon one plus cot square A. फिर दूसरे ब्रैकेट में दिया गया हमारा equal to one minus tan A upon one plus cot A का होल स्क्वायर। फिर इक्वल दिया गया है कि टेन स्क्वायर, यहाँ पे हमें बेटा थ्री पार्ट में दिए गए हैं। तो यहाँ पहले हम क्या कहते हैं, पहले को इसके इक्वल प्रूफ करेंगे, फिर सेकेंड को इसको इक्वल प्रूफ करेंगे बेटा। तो हम पहले यहाँ पे एल एच एस लेते हैं, इस पार्ट को लेते हैं। एल एच एस हमारा क्या दिया गया है, one plus tan square A upon one plus cot square A, cot square बेटा। तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, वन प्लस टेन स्क्वायर को हम क्या लिख सकते हैं, इसको हम लिख सकते हैं बेटा sec square A upon one plus tan square A को क्या लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं कॉसेक स्क्वायर ए। ये बेटा हमारा सेक स्क्वायर ए और कॉसेक स्क्वायर ए कि यहाँ से आया, जो हमारा फार्मूला होता है one plus tan square A equal to हमारा क्या होता है सेक स्क्वायर ए। तो यहाँ से हमारा one plus tan square A की वैल्यू हमें सेक स्क्वायर ए लिख दिया। और फिर क्या कहते हैं कॉसेक हम कहाँ से ले आए, one plus cot square A equal to cosec square A होता है हमारा, कॉसेक स्क्वायर ए। तो यहाँ से हम क्या कहते हैं कॉसेक लेके आए। तब इसको हम क्या लिख सकते हैं बेटा, सेक को हम क्या लिख सकते हैं one upon cos square square A हो जाएगा हमारा बेटा। फिर क्या कहते हैं कॉसेक को, कॉसेक स्क्वायर को हम क्या लिख सकते हैं वन अपान साइन स्क्वायर लिख सकते हैं बेटा हम। तो ये हमारा क्या हो गया A upon B upon C upon D का फार्मूला बन गया। तो हम बी को सी के साथ लिखते हैं और ए को डी के साथ लिखते हैं। तो यहाँ हमारा क्या आ जाएगा sine square A upon cos square ये। तो हम इसको साइन स्क्वायर ए और कॉस स्क्वायर हमारा क्या होता है टेन स्क्वायर ए होता है। तो ये हमारा आर एच एस प्रूफ हो गया पहला।
पहला हमारा इसके इक्वल आ गया। अब हम बेटा सेकेंड को प्रूव करेंगे इसके इक्वल। तो हमारा सेकेंड क्या दिया गया है एल एच एस में, हमारा दिया गया है क्या कहते हैं one minus tan A upon one minus cot A पूरे का होल स्क्वायर दिया गया है। अब इसको भी हम क्या कहते हैं टेन स्क्वायर प्रूफ करेंगे। तो यहाँ क्या करेंगे बेटा, हम क्या लिख सकते हैं, इसको हम करेंगे वन माइनस टेन ए को हम क्या लिख सकते हैं sine A upon cos A, cos A. फिर हमारा बेटा क्या हो जाएगा, नीचे हमारा वन है तो वन माइनस कॉट को हम क्या लिख सकते हैं cos A upon sine A, sine A. ये पूरे का होल स्क्वायर है बेटा हमारा। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, अगर हम बेटा यहाँ पे वन कर लें और यहाँ पर भी वन कर लें तो इसका अगर हम एलसीएम लेंगे ऊपर, पहले हम इस पार्ट को देखेंगे, तो यहाँ अगर हम एलसीएम लेंगे तो हमारा क्या आ जाएगा, कॉस ए आ जाएगा, कॉस एलसीएम आ जाएगा। फिर यहाँ हमारा हो जाएगा cos A minus sine A हो जाएगा बेटा, साइन ए। और फिर नीचे हमारा क्या कहते हैं, यहाँ पे हमारा एलसीएम क्या हो जाएगा बेटा, साइन और वन है तो यहाँ हमारा साइन एलसीएम आ जाएगा, साइन एलसीएम आ जाएगा, तो यहाँ हमारा हो जाएगा sine A, sine A minus cos A, cos A हो गया हमारा। फिर यहाँ पूरे का होल स्क्वायर कर देंगे हम कॉस ए। तो यहाँ पे बेटा हम क्या करेंगे, ये भी हमारा A upon B upon C upon D हो गया, तो इसको हम कैसे लिख सकते हैं, हम क्या कहते हैं ए मतलब ए को हम डी के साथ लिखेंगे और बी को हम सी के साथ लिखेंगे, तो हमारा ऊपर क्या आ जाएगा साइन ए, फिर ब्रैकेट में हमारा क्या हो जाएगा cos A minus sine A हो जाएगा बेटा। और फिर नीचे हमारा क्या हो जाएगा कॉस ए, ब्रैकेट में हमारा क्या हो जाएगा sine A minus cos A हो जाएगा। तो पूरे का होल स्क्वायर है बेटा। तो यहाँ पे हमारा स्क्वायर था, तो यहाँ हम दोनों साइड में यहाँ पर भी हमारा स्क्वायर हो जाएगा और इसका भी स्क्वायर हो जाएगा, कॉस का भी स्क्वायर हो जाएगा, इसका भी स्क्वायर हो जाएगा। तो अभी हमारा साइन स्क्वायर हो गया और नीचे हमारा कॉस स्क्वायर हो गया, ये हमारा ए माइनस बी हो गया बेटा। तो बेटा अभी देखो हमारा क्या कहते हैं, ये हमारा क्या हो गया sine square A upon cos square A आ गया। अब ये देखो बेटा यहाँ पे हमारा कॉस स्क्वायर है, ब्रैकेट में हमारा क्या है cos A minus sine, sine A का स्क्वायर है और नीचे हमारा क्या दिया गया sine A minus cos A दिया गया। तो इसको अगर बेटा हम यहाँ पे sine, sine A minus cos A की जगह पे अगर हम यहाँ पे माइनस कॉमन ले लें, माइनस कॉमन ले लें तो हमारा क्या आ जाएगा cos A minus sine A हो जाएगा, साइन ए हो जाएगा। और अगर इसका हम दोनों का स्क्वायर कर देंगे तो हमारे माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और फिर हमारा क्या आ गया बेटा, जो ऊपर है हमारा same cos A minus sine A यहाँ पर भी आ जाएगा, तो हमारा क्या हो गया cos A minus sine A का होल स्क्वायर। तो ये दोनों हमारे कैंसिल हो जाएंगे, क्या बचा हमारा sine square A upon cos square A. Sine square A upon cos square हमारा क्या होता है बेटा टेन स्क्वायर होता है। ये भी हमारा आर एच एस के इक्वल प्रूफ हो गया।